Prafull sir general English के आज के यूट्यूब सेशन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों। आज हम लोग करेंगे SSC CGL tier 1 के सेट 2 का Discussion. सेट के pdf का लिंक यहाँ डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको सेट का pdf पहले चाहिए तो हमारे telegram channel का भी लिंक दिया हुआ है लर्न इंग्लिश, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। सेट आपको पहले मिल जाएगा Discussion से। Discussion पूरा सुनिएगा, पूरा देखिएगा, मार्क्स जरूर बताइएगा, ठीक है। मार्क्स या तो कमेंट बॉक्स में या फिर हमारे telegram channel में कहीं पे भी मार्क्स को आप लोग जरूर बताइएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है बउआ जी। चलिए ठीक है, पढ़ाई को शुरू करते हैं, ध्यान से देखा जाए। हम्म, हाँ, कुछ लोग ऐसा कह रहे थे, सॉरी कैमरा, हम्म, कुछ लोग ऐसा कह रहे थे कि क्वेश्चन आसान है, तो देखिए शुरुआत में तो क्वेश्चन आसान ही दिया जाएगा ना, उसके बाद ना धीरे धीरे उसके लेवल को बढ़ाया जाएगा। तो शुरुआत इसलिए, और ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, तो क्वेश्चंस आपको आसान लग रहे हैं तो अच्छी बात है, फ्यूचर ब्राइट है। <laughs> चलिए, हाँ सॉरी, क्वेश्चन नंबर 1 देखा जाए हमारे पास क्या क्या है। Select the most appropriate word to fill in the blank. Most appropriate word हम लोग को ढूंढना है इस ब्लैंक को भरने के लिए, ठीक है बउआ जी। I like both tea and coffee but prefer the dash. अब देखिए यहाँ पे आपको चार वर्ड दिए गए हैं। पहला वर्ड है L A T E R later. ध्यान से देखा जाए बेसिक वर्ड होता है लेट, लेट का कॉम्परेटिव डिग्री होता है लेटर, इसका मतलब होता है ज़्यादा लेट से। जैसे आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं ही केम लेटर देन राम। ध्यान से देखा जाए वह राम से ज़्यादा देरी से आया, तो इसका तो यहाँ पे कोई सेंस है नहीं, क्योंकि यहाँ पे ये तो बोल रहा है कि मुझे चाय और कॉफ़ी दोनों पसंद है, लेकिन मुझे ज़्यादा पसंद है कौन सा, तो या तो पहला होगा या दूसरा होगा, या तो फर्स्ट होगा या सेकंड होगा, ठीक है, या तो फॉर्मर होगा या लेटर होगा। तो इसलिए ये लेटर नहीं होगा, ये काट दीजिए। लिस्ट तो होता है कम से कम, तो ये काट दिया जाए। लास्ट होता है अंतिम, जब दो होता है ना बुआ जी तो लास्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, याद रखिएगा। लास्ट का इस्तेमाल करने के लिए दो से ज़्यादा की आवश्यकता होती है, ठीक है, तीन रहता तो लास्ट लगा देते हैं। अब लेटर दो में जब अंतिम को दिखाना होता है, याद रखिएगा, जब दो वस्तु या दो संख्या में अंतिम को दिखाना होता है तो हम लोग लेटर का इस्तेमाल करते हैं, या तो फर्स्ट और सेकंड लिखते हैं या फिर फॉर्मर और लेटर लिखते हैं, याद रख लीजिएगा। दो में लास्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, लास्ट का इस्तेमाल करने के लिए कम से कम तीन होना जरूरी है। तो आंसर क्या हो जाएगा, लेटर।
दो में अंतिम को लेटर से दिखलाया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। उम्मीद करते हैं सबका सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास है, दिख रहा है क्वेश्चन, हम्म, साफ साफ दिख रहा है, very good. Select the correct passive form of the given sentence. इस सेंटेंस का करेक्ट पैसिव फॉर्म चाहिए। देखा जाए, अच्छा वॉइस में आप लोग को हम पिछले सेट में भी बतलाए थे कि जब वॉइस का क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है टेंस पे। अब ध्यान से देखा जाए, मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे ही बन जाता है ssc का। दे ऑफर्ड, ये कौन सा टेंस है बुआ जी, पास्ट टेंस है। कौन सा टेंस है, पास्ट टेंस है। तो हमको इसका पैसिव भी पास्ट में ही चाहिए, हमको इसका पैसिव जो है वो भी पास्ट में चाहिए। तो सबसे पहले देखिए इसमें इज लगा है, ये तो कट गया, आंसर नहीं होगा। वाज लगा है, ये आंसर हो सकता है। ऑफर्ड लगा है और यहाँ वाज लगा है। अब देखा जाए इसमें कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं है, देख रहे हैं सीधा आई के बाद ऑफर्ड मेन वर्ब है। बिना हेल्पिंग वर्ब के कोई भी पैसिव नहीं बनता है, याद कर लीजिएगा। पैसिव में हेल्पिंग वर्ब होगा ही होगा, जरूर से जरूर होगा। अब इसमें बीइंग लगा है, अच्छा याद रखा जाएगा बीइंग पैसिव में कब लगता है, जब एक्टिव वॉइस में वर्ब का चौथा रूप लगेगा, आईएनजी लगेगा, तब पैसिव में बीइंग का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ तो कोई वर्ब का चौथा रूप है नहीं, तो ये भी कट गया। तो आंसर हमारे पास क्या बच गया, दूसरा। इसका आंसर हो जाएगा B, I was offered a chair by them. Answer क्या हो गया, बी। तो वन का आंसर हो जाएगा डी और टू का आंसर हो जाएगा बी। वन और टू क्लियर हो गया बाबा जी, कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए अब हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन पे, दिख रहा है, चलिए क्वेश्चन थोड़ा नीचे आ जाए, थ्री और फोर। चलिए दिख रहा होगा बढ़िया से। क्वेश्चन नंबर थ्री देखा जाए, select the most appropriate meaning of the given idiom. Idiom है बेड ऑफ रोजेज, बड़ा फेमस ईडियम है, मेरे ख्याल से हमको लग रहा है कि बहुत लोगों को याद होगा। हम लोग अक्सर कहते हैं life is not a bed of roses. तो बेड ऑफ रोजेज का अर्थ होता है जो आराम से चले, जहां एकदम आप कंफर्टेबल हो, कोई टेंशन आपको नहीं है, एकदम स्मूथ और इजी सिचुएशन को बेड ऑफ रोजेज कहा जाता है। क्या क्या बोले हम, स्मूथ एंड इजी सिचुएशन, इसीलिए कहा जाता है life is not a bed of roses. Life हमेशा स्मूथ चलेगा ये तो संभव नहीं ना है। आपको ये सोचा था कि ऐसे कोरोना आ जाएगा, ऐसे हम लोग अपने घर में बंद हो जाएंगे, तो ये सब सिचुएशन होता है जो स्मूथ नहीं चलता है, कभी आपके लिए हरास हो जाएगा, कभी स्मूथ हो जाएगा, उसी को कहा जाता है। तो यहाँ पे सीधा सा आंसर क्या लग रहा है देखिए, तो बेड ऑफ रोजेज का अर्थ हो जाएगा an easy and happy situation, ठीक है, an easy and happy situation. बहुत लोगों को लगता है कि life is a bed of roses, वो लोग बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, ज़िंदगी से हार जाते हैं। Life is not a bed of roses, life is not an easy and happy situation. जीवन में कभी भी आप हमेशा खुश नहीं रह सकते हैं, सिचुएशन के अनुसार खुद को ढालना होता है। आसान सा क्वेश्चन था, इसका आंसर हो जाएगा बी। ये तो सबको याद होना चाहिए, बड़ा कॉमन सा चीज़ है, और नहीं है तो याद कर लिया जाए। हाँ ये इंपॉर्टेंट है। Select the most appropriate meaning of the given idiom. Idiom है बउआ जी अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, समझा जाएगा, पहले समझिएगा। फिस्ट का अर्थ क्या होता है, फिस्ट का बोझ अर्थ होता है मुट्ठी, समझिएगा, फिस्ट का अर्थ होता है मुट्ठी।
अब हमारे यहाँ दो तरह की बात होती है। हमारे यहाँ सोच सुनिएगा, कभी लोग कहते हैं कि बड़ा खुले हाथ का लड़का है या फिर खुले हाथ का व्यक्ति है। तो खुले हाथ का हमारे यहाँ अर्थ होता है पैसा खर्च करने वाला। और बहुत लोग हमारे यहाँ अक्सर, अभी मैंने सुना था, लोग कह रहा था कि भाई सारा बिजनेस बंद है तो आप लोग को मुट्ठी बांध के चलना होगा। देखिए ये सब बोलने का एक तरीका होता है। तो मुट्ठी बांध के चलने का अर्थ क्या होता है? ऐसे ऐसे चलना थोड़े ही, मुट्ठी बांध के चलने का अर्थ है कि थोड़ा सा पैसा को कम, ठीक है, रोक लीजिए, पैसा का खर्च कम कर दीजिए। तो याद रखिएगा हमारे यहाँ भी बोलचाल की भाषा में क्या होती है, खुले हाथ का मतलब होता है पैसा खर्च करने वाला, और मुट्ठी बांधने का अर्थ होता है पैसा को रोकने वाला, जिसके हाथ से पैसा निकले नहीं, ठीक है। तो देखिए फिस्ट यानी क्या होता है, मुट्ठी। तो क्लोज फिस्टेड पर्सन, जो मुट्ठी बांध के चल रहा हो, तो जिसका पैसा को कम खर्च करता हो, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा बाबा जी, अ माइजरली पर्सन। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। तो थ्री और फोर भी बन गया, थ्री का आंसर हो गया बी, फोर का आंसर हो गया सी। क्लियर है? चलिए समझते भी चलिएगा। चलिए अगला हमारे पास आता है बबुआ जी क्वेश्चन फाइव और सिक्स, क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स। चलिए इसको जरा बनाया जाए। फाइव बोल रहा है select the correct indirect form of the given sentence. देखिए जैसे वॉइस बनता है वैसे ही नैरेशन बनता है। वॉइस में भी सबसे पहले टेंस देखा जाता है, नैरेशन में भी सबसे पहले टेंस देखा जाता है, ध्यान से देखा जाएगा। अब देखिए इसको बनाना कितना आसान है, ध्यान से समझिएगा। ये सब एकदम छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो आप कैच कर लेंगे तो एग्जामिनेशन में ना ये आपका समय भी बचाता है और एक्यूरेसी भी देता है। देखिए जब ये क्वेश्चन आया तो सबसे पहले यहाँ देखिएगा, किसी भी नैरेशन में सबसे पहले उसका आप साइन देखिएगा कि साइन ऑफ इंट्रोगेशन है, क्वेश्चन मार्क है, कि साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है, कि फुल स्टॉप है, ये जरूर देखिएगा। तो चूंकि यहाँ पे साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है तो आंसर सी नहीं होगा और डी नहीं होगा, क्योंकि इस दोनों में टोल्ड और सेड लिखा था, हम लोग को एक्सक्लेम्ड चाहिए। क्या चाहिए? एक्सक्लेम्ड, पहला नियम। दूसरा, इधर अगर पास्ट लिखा है तो ये पूरा जो बनेगा ये पास्ट में बनेगा, प्रेजेंट में नहीं बनेगा। अगर आर भी यानी कि आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में है तो जो रिपोर्टेड स्पीच होता है ये भी पास्ट में हो जाता है, अगर वो यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं है तो। तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है तो यूनिवर्सल ट्रूथ कैसे होगा, जाहिर सा बात है। अब देखिए तो यहाँ पे देखिए ए और बी में से कोई एक आंसर था, यहाँ पे इज लिखा है ए में, तो ये कट गया, हमको तो पास्ट चाहिए था, यहाँ वाज लिखा है। देखिए सीधा आंसर क्या हो गया, बी। शुद्ध ग्रामर से बन गया बिना कुछ सोचे हुए। तो वॉइस और नैरेशन दोनों के सवाल जब भी आते हैं तो टेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, टेंस पे कमांड होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है बुआ जी। टेंस पे कमांड नहीं है ना तो एग्जाम नहीं निकलेगा, सीधी सी बात है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि टेंस पे कमांड कर लीजिए, वर्ब पे कमांड कर लीजिए, उसके बाद किसी दूसरे चैप्टर पे फोकस कीजिए।
अब चलिए आते हैं छह number question. In the sentence identify the segment which contains the grammatical error. जिसमें एरर है वो, ठीक है, आराम से पढ़ते हैं। देखिए एरर को बनाना बहुत आसान होता है। मॉडर्न मैन सिंगुलर के बाद इज लगा है, ठीक है, कंप्लीटली एडवर्ब है। एडवर्ब को कभी भी शुरुआत में नहीं पकड़ते हैं, शुरुआत में सिर्फ नाउन और वर्ब, नाउन और वर्ब कैच कीजिएगा। यहाँ पे क्या लगा है, इनग्रॉस। अच्छा, एडवर्ब के बाद वर्ब आता है, इनग्रॉस वर्ब का कौन सा रूप है, पहला रूप है, जाहिर सा बात है, क्योंकि इनग्रॉस में ई एस लगा होता तो पांचवा रूप होता है, ईडी लगा होता तो दूसरा रूप होता है, I N G लगा होगा तो चौथा रूप होगा। एक बात याद रखिएगा बबुआ जी, is, M, are, was या वर, इनके बाद वर्ब का या तो चौथा रूप आएगा या वर्ब का तीसरा रूप आएगा। देखिए कैमरा में आ रहा है, बहुत बहुत अच्छा आ रहा है। या तो वर्ब का चौथा रूप आएगा या तीसरा रूप आएगा। चौथा रूप आएगा एक्टिव वॉइस में, तीसरा रूप आएगा पैसिव वॉइस में। एकदम कंठस्थ याद कर लीजिए, कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं है। Is, am, are, was, were के बाद वर्ब का दो ही रूप आ सकता है, या तो वर्ब का चौथा रूप आएगा या वर्ब का तीसरा रूप आएगा, कुछ सोचना ही नहीं है इसमें। तो बउआ जी यहाँ पे वर्ब का कौन सा रूप लिखा हुआ है, पहला, ये तो कभी आंसर में नहीं होगा, तो गलती यहीं पे है, वो इनग्रॉस्ड होना चाहिए था, वर्ब का तीसरा रूप होना चाहिए था। गलती किसमें हो जाएगा, डी में। सीधा इस नियम से देखते तो बन जाता, ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं थी। बहुत लोग इसका हिंदी करने लगते हैं, ठीक है। इनग्रॉस का अर्थ होता है घिरा होना या समाहित होना, ठीक है, लेकिन हिंदी की आवश्यकता नहीं है, ग्रामर से बन जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, डी। क्लियर है? इस नियम को भी लिख लीजिएगा, छोटे छोटे नियम होते हैं बाबा जी, कॉमन एरर में कोई भी बहुत बड़ा नियम नहीं होता है, छोटे छोटे नियम होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाए। हम्म, क्वेश्चन नंबर सेवन से लेकर इलेवन तक हमारा क्लोज टेस्ट है, जिसको, अ, कॉम्प्रिहेंशन के नाम से दिया है, खैर जिस नाम से दे, खाली स्थान है, ऑप्शन है, हम लोग को भरना है, ठीक है। कैमरा में सारे आ रहे हैं, चलिए बहुत अच्छा, फैंटास्टिक। एक्चुअली रिकॉर्डिंग यहाँ हो रहा है और कैमरा का जो ये डिस्प्ले है वो मुझे यहाँ दिख रहा है, तो थोड़ा दाएं बाएं दाएं बाएं, अभ्यस्त नहीं हूँ अभी उतना। चलिए तो ध्यान से देखा जाए, देखिए इसको बनाना है, आस-, आराम से बनेगा, कोई टेंशन नहीं है। ए डैश ऑफ ट्रक्स हम लोग को किस में भरना है, सेवन में, सेवन में है, ब्लैंक नंबर वन भरना है। अच्छा, फ्लॉक होता है बउआ जी चिड़ियों के झुंड के लिए, याद रखा जाएगा, चिड़ियों के झुंड को फ्लॉक कहते हैं। कॉन्वे का अर्थ होता है जत्था, गाड़ियों के झुंड को कॉन्वे कहा जाता है, ठीक है। बीवी, बीवी कहा जाता है बउआ जी एनिमल, जानवरों के झुंड को, ठीक है, लिख लीजिएगा, जिनको नहीं पता होगा लिख लेंगे, मैं यहाँ लिख देता हूँ B E V Y, बीवी कहा जाता है, इसका शुद्ध हिंदी होता है झुंड, ठीक है, ओ सॉरी, इसका शुद्ध हिंदी ही होता है झुंड। अब झुंड इंसानों के लिए तो इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो झुंड अब जिस जानवर का हो, गीदड़ का हो, कुत्तों का हो, उनके लिए बीवी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्रू, क्रू तो हमारा या तो एरोप्लेन में होता है या फिर शिप में होता है, तो जो समूह होता है जो किसी भी जहाज को, पानी के जहाज या फिर ये एरोप्लेन को ऑपरेट करता है, उसको क्रू कहा जाता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा बउआ जी, बी। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, convoy, convoy of trucks. Clear हो गया।
चलिए आगे देखते हैं। The trucks dash slowly as there had been. देखिए ज़्यादा नहीं सोचना है, सीधा पीछे देखिए वाज लगा है, मतलब हम लोग को पास्ट में ऑप्शन चाहिए, तो पास्ट के बाद तो पास्ट आएगा ना, यहाँ पे पास्ट भरना है हम लोग को क्योंकि पीछे वाज लिखा हुआ है। तो आर मूविंग कट गया आठवें में। अच्छा हैज़ मूव्ड कट गया क्योंकि हैज़ प्रेजेंट में आता है, या तो वाज होगा या वर होगा। सब्जेक्ट क्या है, ट्रक्स प्लूरल है ना बउआ जी, तो क्या हो जाएगा, वर मूविंग हो जाएगा, वाज मूविंग कट जाएगा, तो श्योर हो गया। सेवन का आंसर बी हो जाएगा, एट का आंसर सी हो जाएगा। साफ साफ देखिए एकदम ग्रामर से बन रहा है। अच्छा नाइन में हम लोग को भरना है ब्लैंक नंबर थ्री। देखिए suddenly with a dash a huge tree on the hill side fell with a dash, तो कैसे, तो नाइन में वर्ड है बज। अच्छा बज, बज का मैं अर्थ लिख देता हूँ, ठीक है, इनको नहीं पता होगा याद कर लेंगे। B U double Z, buzz का अर्थ होता है हमिंग। हमिंग समझ रहे हैं, जो आवाज़ मक्खी का या मच्छर का होता है, H U double M I N G, मक्खी या मच्छर का जो आवाज़ होता है उसको हमिंग कहा जाता है। जो भौड़ा का आवाज़ होता है भन, उसको हमिंग कहा जाता है, हमिंग साउंड। तो बज वही होता है। तो पेड़ गिरेगा बउआ जी तो हमिंग साउंड से तो नहीं गिरेगा, ये तो कॉमन सेंस की बात है। देखिए suddenly with a dash a huge tree on the hill side fell, पेड़ गिरा है बहुत बड़ा, तो हमिंग साउंड तो आएगा नहीं, तो इसको काट दिया जाए। क्रैश, क्रैश हो सकता है देखा जाए, क्योंकि जब भी देखिएगा प्लेन क्रैश होता है, जब भी कोई बड़ा चीज गिरेगा ना तो क्रैश वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, याद रखा जाएगा। अच्छा स्प्लैश, स्प्लैश का अर्थ क्या होता है ये भी लिख लीजिएगा, जिनको नहीं पता होगा ध्यान से यहाँ पे लिख देते हैं splash, S P L A S H, splash लिखिएगा, sound when solid strikes liquid, लिख लीजिएगा sound when solid strikes liquid. आ रहा है कैमरा में? हम्म, लग रहा है लास्ट लाइन कटा है, खैर देख लीजिएगा, sound when solid strikes liquid. अगर आप किसी कुएं में या किसी पानी में पत्थर मारिएगा तो जो आवाज आएगा, ठीक है, डभाक डभाक जो आवाज होता है, ठीक है, उसी को स्प्लैश कहा जाता है, याद रख लीजिएगा। तो स्प्लैश तो नहीं होगा। स्क्रीम होता है वो जी कड़ाहना, ये तो सजीव के लिए होता है। तो सबसे उपयुक्त यहाँ पे वर्ड कौन सा है, क्रैश, क्योंकि बड़ा पेड़ गिरेगा तो क्रैश होगा। तो नाइन का आंसर हो जाएगा बी। समझिएगा, समझ के बनाना है। टेन में ब्लैंक फोर भरना है, ब्लैंक फोर में क्या दे रहा है, ठीक है, with its boulders and mud. Boulder किसको कहते हैं बुआ जी, पत्थर का जो बहुत बड़ा टुकड़ा होता है उसको बाउल्डर कहते हैं, ठीक है, लिख लीजिएगा, पत्थर के बहुत बड़े टुकड़े को बाउल्डर कहते हैं। Dash the driver of first truck stopped in the time.
अच्छा ध्यान से देखा जाए, मतलब ये बोल रहा है कि पहले ट्रक का ड्राइवर समय पे रुक गया, ठीक है। अब देखा जाए कौन सा वर्ड है, लॉजिकली, सिमिलरली, फॉर्चुनेटली, मैजिकली। यहाँ पे सिर्फ एक ही वर्ड सूट कर रहा है, फॉर्चुनेटली, किस्मत से। उसको पता थोड़े ही था, लेकिन पौधा गिरा तो वो लकली समय पे रुक गया, तो उसको किस्मत कहते हैं। मैजिकली नहीं कहेंगे, मैजिकली एकदम यहाँ पे अनसुटेबल वर्ड है, सिमिलरली और लॉजिकली तो होगा नहीं, तो एकदम सुटेबल वर्ड कौन सा है, फॉर्चुनेटली, किस्मत से। तो इसका हो जाएगा आंसर सी, फॉर्चुनेटली। ग्यारह नंबर में बाबा जी क्या भरेंगे, the soldiers got down and started dash the road. तो सैनिक आकर रोड को क्या करेंगे, क्लीन करेंगे। तो यहाँ पे क्लीन के लिए कौन सा वर्ड है हमारे पास, क्लियरिंग। रोड को क्लियर करेंगे। चेंज तो रोड को करेंगे नहीं, अल्टर तो कपड़ा वपड़ा फट जाता है तो दुरुस्त करने को कहा जाता है, और रोड को तो मूव थोड़े करेंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा, क्लियरिंग। आंसर हो गया बी। मिला लीजिएगा, इसमें सेवन का आंसर हो जाएगा बी, एट का आंसर हो जाएगा आपका बी, नाइन का आंसर हो जाएगा बी, टेन का आंसर हो जाएगा सी, और इलेवन का आंसर हो जाएगा बी। वर्ड भी लिख लीजिएगा, बीबी का अर्थ हो गया झुंड, बज का अर्थ होता है हमिंग साउंड, स्प्लैश का अर्थ होता है जब पानी में कोई भी सॉलिड चीज़ टकराएगा तो उसको स्प्लैश कहा जाता है। और बाकी तो वर्ड आप लोग आएंगे, स्क्रीन यानी हो गया कराहना, फॉर्चुनेटली हो गया किस्मत से। सारे वर्ड क्लियर है इसमें, समझ में आ गया होगा। चलिए बहुत अच्छा, आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलिए, select the wrongly spelt word, जिसका स्पेलिंग रॉन्ग है, ठीक है। क्वायर, क्वायर का वो अर्थ होता है जो चर्च में गाना गाने वाला ग्रुप होता है उसको क्वायर कहा जाता है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, ठीक है। शॉफर, शॉफर इसको पढ़ते हैं, इसका स्पेलिंग गलत है बउआ, जिसका स्पेलिंग होगा C H A U double F E R. इसका अर्थ होता है स्टोव। स्टोव समझते हैं, लेबोरेटरी वगैरह में जो वो छोटा सा ऐसे स्टोव होता है, इसमें आग लगते रहता है, इसके ऊपर कोई भी चीज़ रख के गर्म कर देते हैं, इसी को स्टोव कहा जाता है, इसको सॉफर कहा जाता है। चैंपियन एकदम सही है, चैंपियन तो जानते हैं विजेता, और कृष्ण, ठीक है, कृष्मा, कृष्मा कहा जाता है आपका अट्रैक्शन, ठीक है, अट्रैक्शन या फिर मैग्नेटिज्म जो आपको आकर्षित कर ले, ठीक है, क्रिस्मेटिक वर्ड इसी से बना है, कैंसर हो जाएगा बी, ठीक है। शॉफर, शॉफर का अर्थ होता है स्टोव, लेबोरेटरी वगैरह में जो स्टोव होता है जिस पर रख के टेस्ट ट्यूब को गर्म करते हैं उसको शॉफर कहा जाता है, ठीक है, इसको शॉ पढ़ते हैं। इसको स कहाँ से पढ़ते हैं, एक और गाड़ी आती है सेवरोले, वो भी सी एच से लिखा जाता है, उसको बहुत लोग चेवरोले पढ़ लेते हैं, ठीक है, चेवरोले, चेवरोले नहीं होता है, शेवरोले होता है, शेवरोले, तो इसको शॉफर पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हालांकि उच्चारण कभी भी बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है उतना। सेवन पृष्ठ संख्या खाली है, क्यों ऐसा? चलिए थर्टीन नंबर, चलिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन हमारा है, तेरह नंबर है हमारा सेंटेंस अरेंजमेंट। देखिए कितना आराम से बनेगा। आपको मैंने पिछले भी वीडियो में बतलाया था कि देयर जो होता है ये बहुत अच्छा स्टार्टर होता है, ध्यान से देखा जाएगा तो श्योर है कि सी पहला लाइन होने वाला है, तो आंसर या तो सी होगा या डी होगा, ध्यान से देखा जाएगा। चूंकि देयर है तो देयर बहुत अच्छा स्टार्टर होता है।
तो सी पहला हो जाएगा। अब यहाँ पे लिखा है टैलेंटेड पीपल, अब ध्यान से देखा जाएगा तो यहाँ ए में देम लिखा है, पहले नाउन, नाउन के बाद उसका प्रोनाउन, तो श्योर है सी के बाद ए आना चाहिए, तो आंसर हमारा सी हो गया और आराम से बन के तैयार हो गया। क्लियर कट इसका आंसर क्या हो गया, सी। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 14। देखा जाए 14 में क्या बनेगा, हम्म, हम्म। देखा जाए 14 क्वेश्चन दिख रहा है सबको, ध्यान से देखा जाएगा। 14 में हमारे पास है select the most appropriate word to substitute the underlined word of the given sentence. ठीक है, यहाँ पे the diver dive in the pool from a great height. अच्छा, नो, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, no substitution required, select no improvement. The diver dive, अच्छा ध्यान से देखा जाए जी कितना आराम से बनेगा। द डाइवर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद डाइव लिखा है, डाइव वर्ब का पहला रूप है। बउआ जी सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब का पांचवा रूप होगा, सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब का पहला रूप होगा। अगर ये दोनों काम कब होता है, जब यह प्रेजेंट टेंस में होता है। लेकिन सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो उससे कोई मतलब नहीं है, वर्ब का दूसरा रूप लगता है अगर ये पास्ट में होता है तो। ध्यान से देखा जाएगा तो ये सब्जेक्ट सिंगुलर है, सिंगुलर है तो इसके साथ या तो वर्ब का पांचवा रूप लगेगा या वर्ब का दूसरा रूप लगेगा, किसी भी सूरत में वर्ब का पहला रूप नहीं लगेगा। तो गलती यहीं पे है। तो यहाँ पे ड-, अगर डाइव्ड कर देंगे वर्ब का दूसरा रूप तो सही हो जाएगा, तो गलती क्या हो जाएगा, ए में हो जाएगा, ए इंप्रूव कर देंगे, the diver dived at the pool. समझ में आ गया? ठीक है, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको पास्ट में कर देंगे डाइवर डाइव्ड, क्योंकि देखिए कहीं पे वर्ब का पांचवा रूप नहीं, यहाँ पे है the diver dives to a pool, ध्यान से देखा जाएगा। लेकिन ओ my god, sorry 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 बुआ, that's a mistake, that's a mistake, बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया बुआ जी, सॉरी, ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, क्वेश्चन को ठीक से नहीं पढ़े और यहीं पे मिस्टेक कर दिए, देखिए बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया, सॉरी। देखिएगा यहाँ पे पहले तो डाइव्ड कर लिया गया, ध्यान से देखा जाएगा। अब देखिए डाइव्ड यहाँ पे है, डाइव्ड यहाँ पे है और डाइव्स यहाँ पे है, यानी कि सिर्फ बी नहीं होगा आंसर, या तो ए होगा या सी होगा या डी होगा। अब ध्यान से देखा जाएगा, पुल में, पुल के अंदर कूदेगा तो अंदर तो प्रीपोजिशन कौन सा लगेगा, इनटू ना बुआ जी। जब आप गति के साथ किसी चीज के अंदर जाते हैं, गति के साथ किसी चीज के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे किसका प्रयोग होता है, इनटू का प्रयोग होता है। तो देखिए डाइव्ड इनटू हो जाएगा, टू का प्रयोग नहीं होगा और एट का प्रयोग नहीं होगा, क्या हो जाएगा, dived into the pool. Sorry that बहुत बड़ा मिस्टेक हो रहा था, थैंक गॉड दिमाग में आ गया। चलिए तो इसका आंसर क्या लगा लीजिएगा, सी, क्योंकि जब आप गति के साथ किसी चीज में जाते हैं तो वहाँ पे किसका प्रयोग लगाते हैं हम लोग, इनटू का प्रयोग लगाते हैं।
सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्या कीजिएगा, कभी-कभी मिस्टेक हो जाता है। अब इतना के लिए वीडियो को फिर बंद करके नया से रिकॉर्डिंग तो नहीं करेगा इंसान, और, और ये ठीक है, आदमी जब सवाल को बना रहा है तो समटाइम्स मिस्टेक्स होते हैं, आपसे भी होंगे, हमसे भी होंगे, लेकिन चीज़ों को सुधार लेना जरूरी है, ठीक है। सारे ऑप्शंस को देखना बहुत ज़रूरी होता है। कभी-कभी कॉन्फिडेंस में हम लोग भी नहीं देखते और वो मिस्टेक हो जाता है। अब इस सवाल को देखा जाए, given below are four jumbled sentences, चार जम्बल्ड सेंटेंसेस है, इसको अरेंज करना है। देखिए कितना आराम से अरेंज होगा। Sanjay is my best friend, Sanjay के लिए तो ही आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो डी के बाद ए चाहिए, डी के बाद ए किसी में नहीं है, सिर्फ डी में है, ऑप्शन डी बन गया। एकदम आसान सा सवाल, देखिए डी ए है, देख के लगा दिए, कंफर्टेबल। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा, दिख रहा है select the synonym of the given word. इसका हम लोग को साइनो चाहिए बाबा जी, रिटेन। अच्छा रिटेन का अर्थ क्या होता है? रिटेन का अर्थ होता है होल्ड एट द सिचुएशन, मतलब लेवल, जिस लेवल पे है उसी लेवल पे उसको रख लेने को रिटेन कहा जाता है। रिटेन मतलब होल्ड करना, इसका साइनो होल्ड हो सकता है, सीधी सी बात है। अगर किसी को नहीं पता है तो होल्ड हो सकता है। अब इसमें से देखिए, कॉन्वे तो जत्था होता है, गाड़ियों के जत्था को कहते हैं, डिस्ट्रॉय होता है बर्बाद कर देना, गेन होता है फायदा कमाना, और मेंटेन होता है मतलब उसी लेवल पे रखना। इसका साइनो क्या हो जाएगा? मेंटेन। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं बउआ जी, ध्यान से देखा जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ध्यान से देखा जाएगा। Select the synonym of the given word expensive. अच्छा वो जो एक्सपेंसिव का अर्थ क्या होता है? महंगा। याद रखिएगा एक्सपेंसिव का अर्थ क्या होता है? महंगा होता है। तो महंगा का साइनो देखिए तो क्या कहीं कॉस्टली लिखा है, कॉस्टली नहीं लिखा है, माइल्ड यानी होता है मध्यम यानी कि कम। सोबर का भी अर्थ होता है मध्यम, ये माइल्ड का साइनो है। जेंटल का भी अर्थ होता है माइल्ड, ये तीनों, ये ए बी सी तीनों आपस में साइनो है। डियर का एक अर्थ महंगा भी होता है, इस इसका साइनो क्या हो जाएगा? डी, यानी डियर। याद रखा जाएगा, न्यूज़पेपर्स में अक्सर देखने को मिलता है, लिखा रहता है petrol gets dearer by five rupees, petrol gets dearer by five rupees, petrol पाँच रुपये से महंगा हो गया। तो डियर का एक अर्थ प्यारा होता है और दूसरा अर्थ महंगा होता है। समझ सकते हैं ज़्यादा महंगा हो गया, अब किसी को देंगे नहीं, पहले दो बूंद पेट्रोल दे भी देते थे, अब वो भी नहीं देंगे। तो डियर का एक अर्थ महंगा भी होता है, याद रखिएगा। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। हम्म, सब लिखा हुआ गायब किया जाए। हम्म, चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन थोड़ा देखा जाए।
देखिए ध्यान से, select the most appropriate word to fill in the blank, he tried to dash my ring. अच्छा, रिंग को पहला वर्ड आपके पास है स्टाइल है, पहले इसका अर्थ जानिए स्टाइल क्या होता है। स्टाइल होता है, आपने कभी पार्क वगैरह में देखा होगा, एक ऐसे एक ऐसे करके जो सीढ़ी बनाया होता है लकड़ी का, उसको स्टाइल कहा जाता है। या फिर चौखट जो बनाया होता है किसी भी तरह का सपोर्ट, उसको स्टाइल कहा जाता है। तो पार्क वगैरह में जो ऐसे करके सीढ़ी एक दूसरे के ऊपर बनाया जाएगा उसको भी स्टाइल कहा जाता है, और चौखट जो होता है दरवाजा का उसको भी स्टाइल कहा जाता है। तो ये तो आप समझ गए एक तरह का, आप इसको चौखट या सीढ़ी समझ लीजिएगा। स्टिल का अर्थ होता है शांत, S T I double L still, S T double E L still का अर्थ होता है इस्पात, और S T E L steal का अर्थ होता है चोरी करना। तो रिंग को क्या करेगा, स्टील करेगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। Select the wrongly spelled word, जो इसमें गलत है। अच्छा देखा जाएगा, पहला वर्ड आपके पास है cremator, C R E M A T O R. दूसरा वर्ड आपके पास क्रीमेटर, क्रीमेशन का अर्थ वो जी होता है दाह संस्कार करना, समझिएगा क्रीमेशन। तो क्रीमेटर जो दाह संस्कार करता है, जो आग लगाता है, जो अग्नि देता है, उसको क्रीमेटर कहा जाएगा। क्रैकर तो होता है पटाखा, क्रिकेटर होता है जो क्रिकेट खेलता है। क्रिएटर देखिए गलत है, C R E A T O R creator होता है, स्पेलिंग टी ई आर लिखा गया है। क्रिएटर होता है जो क्रिएट करता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। इजीली इसका आंसर लगा लीजिएगा। तो सबका आंसर क्लियर हो गया आपका। 17 का आंसर हो जाएगा डी, 18 का आंसर डी और 19 का भी आंसर डी। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखा जाएगा। Select the most appropriate segment to substitute the underline segment. अच्छा इंप्रूवमेंट है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट। देखिए, hardly had he sit on the chair then it broke. ध्यान से देखा जाएगा, एकदम आसान सवाल हो गया। हैड के बाद वर्ब का कौन सा रूप होगा जी, तीसरा रूप, ठीक है, ध्यान से देखा जाएगा। और सिट वर्ब का पहला रूप होता है, सैट होता है दूसरा और तीसरा रूप, तो वहाँ सैट होना चाहिए था। तो देखिए सैट किसमें लिखा है, sat on the chair when, अच्छा इसमें सैट लिखा है, और एक sat on to the chair then, यानी कि आंसर या तो ए होगा या सी होगा। ध्यान से देखा जाए, ये तो बन गया हैड से। अब हार्डली के बाद सिर्फ और सिर्फ वेन लगता है, याद रख लीजिएगा। हार्डली के बाद सीधा सा पेयरिंग वेन का होता है, कभी भी देन या कोई और कंजक्शन नहीं लगेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए 21 में देखते हैं, the sentence identify the segment which contains the grammatical error. ठीक है, ग्रामेटिकल एरर इसमें है, जरा देखा जाए। My brother who live in Delhi बन गया बबुआ जी। देखिए डब्ल्यू एच वर्ड जिस शब्द के लिए आता है ना वैसा काम करता है। अगर यहाँ ब्रदर्स होता तो ये प्लूरल की तरह काम करता, अगर यहाँ ब्रदर है तो ये सिंगुलर की तरह काम करेगा। ध्यान से देखा जाएगा, अगर सिंगुलर नाउन आगे रहेगा तो इसके बाद जो रिलेटिव प्रोनाउन रहेगा वो सिंगुलर की तरह काम करेगा, और प्लूरल नाउन आगे रहेगा तो जो रिलेटिव प्रोनाउन रहेगा, सॉरी प्रोनाउन, ये प्लूरल की तरह काम करेगा। तो ब्रदर सिंगुलर है तो हु के बाद लिव होगा कि लिव्स होगा? लिव्स होगा ना बुआ जी, कि तो सिंगुलर हो गया। तो देखिए लिव्स किस में लिखा हुआ है, तो एरर इसी में है। अच्छा एरर निकालना है ना, तो हु लिव्स इन दिल्ली होना चाहिए, मतलब एरर सेक्शन सी में है। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं 22। ध्यान से देखा जाएगा, एंटोनिम चाहिए इसका, डेक्स्टरिटी। अच्छा डेक्स्टर का अर्थ होता है दिमाग, समझिएगा। डेक्स्टरिटी का अर्थ होता है स्किल, टैलेंट, याद रखिएगा, ठीक है। इसको मैं लिख भी देता हूं, आप चाहेंगे तो याद भी कर सकते हैं। डेक्स्टरिटी का अर्थ हो जाता है स्किल या टैलेंट, तो इसका एंटो चाहिए। तो देखिए स्किल इसका साइन हो जाएगा, मास्टरी साइन हो जाएगा। एजाइल का अर्थ होता है फुर्तीला, याद रखिएगा, एक्टिव में लिख देता हूँ, ये भी बड़ा पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन इग्नोरेंस निगेटिव वर्ड है। अब देखिए कितना आराम से बना, अगर ये पॉजिटिव वर्ड है तो इसका एंटो क्या होगा, निगेटिव वर्ड होगा, तो इग्नोर कर देना क्या है, निगेटिव है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, इग्नोरेंस। क्लियर है। चलिए बात है 23 पे, select the word which mean the same as the group of words given. ये हम लोग को बोला है आपका one word substitution, incapable of paying debts. इसको डेप्ट नहीं पढ़ते हैं, डेट्स पढ़ते हैं, ठीक है, याद रखा जाएगा। तो जो अपने कर्ज को नहीं दे सके, तो ऑब्सोलेट का वो अर्थ होता है आउटडेटेड, याद रखा जाएगा, आउटडेटेड। इनसॉल्वेंट यही होता है, इसका साइन होता है bankrupt, B A N K R U P T. Bankrupt या इंसॉल्वेंट होता है कंगाल, जो अपना कर्ज नहीं दे सकता है। करप्ट तो होता है, करप्ट का क्या हो जाएगा बउआ जी, आजकल बड़ा भ्रष्ट, भ्रष्टाचार होता है, तो करप्ट तो भ्रष्ट होता है। और एक्स्ट्रा वेजेंट होता है बुआ जी खर्चीला, एक्स्ट्रा वेजेंट होता है खर्चीला, याद रखा जाएगा। तो सीधा इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट या बैंकरप्ट होते हैं कंगाल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 और क्वेश्चन नंबर 25, लास्ट यही है, ठीक है। हम्म, select the word of the following group of words, one who loves his country, जो अपने देश से बहुत प्यार करता है। अच्छा उसको क्या बोलेंगे, पैट्रियोट बोलेंगे। पैट्रियोट का अर्थ क्या होता है, देशभक्त होता है, बड़ा कॉमन सा वर्ड है, याद रख लीजिएगा। पैट्रियोट का अर्थ होता है देशभक्त, याद रख लीजिएगा, ठीक है। कॉन्स्पिरेटर, कॉन्स्पिरेसी का अर्थ होता है षड्यंत्र, तो कॉन्स्पिरेटर हो जाएगा षड्यंत्रकारी, जो षड्यंत्र करता है उसको कॉन्स्पिरेटर कहा जाता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। कोलैबोरेटर वर्ड कोलैबोरेशन से बना है, कोलैबोरेशन होता है सामंजस्य, तो जो सामंजस्य स्थापित करता है उसको कोलैबोरेटर कहा जाता है। और ट्रेटर होता है बउआ जी, जो ट्रेटर होता है जो ज़बरदस्ती अंदर आ जाता है, जो परेशान करता है, उसको ट्रेटर कहा जाता है, ठीक है। ये थोड़ा सा ये ट्रेटर परेशान करने वाला होता है, ठीक है, एग्जैक्ट मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है, देख लीजिएगा, लेकिन ट्रेटर होता है जो आके परेशान करे देश में आपको, ठीक है, घुसपैठिया, घुसपैठिया कह सकते हैं ट्रेटर, याद रखिएगा।
Select the antonym of the given word, divide. अच्छा डिवाइड होता है अलग अलग करना, तो एंटो क्या हो जाएगा, जोड़ना, तो एक ही वर्ड क्या है, यूनाइट। यूनाइट होता है एक करना, स्प्लिट हो जाएगा अलग करना, ब्रेक होता है तोड़ना, और इनगल्फ होता है उसको डुबाना या गड्ढे में डालना या फिर डूब जाना। तो आंसर क्या हो जाएगा, यूनाइट। क्लियर है? तो पच्चीसों क्वेश्चन आपका हो गया, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर समझ में नहीं आया होगा तो जरूर बताइएगा कमेंट, और कमेंट में मार्क्स जरूर लिखिएगा, ठीक है। अगला सेट फिर एक दिन गैप करके आपके पास सेट चला जाएगा, सेट और डिस्कशन रेगुलर रहेगा। हाँ, लेवल को हम लोग धीरे धीरे करके इंक्रीज करेंगे। वीडियो अगर सही लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो वीडियोस को शेयर किया जाए दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much, have a nice day. चलिए, शुभ रात्रि।